उत्तर प्रदेश के विधान सभा के बजट सत्र से पूर प्रदेश के मुख्यमंत्री योग्या दित्यनात ने लखनों में प्रैसवारता कर मीडिया को संबोधित किया सियम ने कहा कि बजट सत्र के दोरान वर्ष 2024-25 का बजट भी उत्तर प्रदेश विधान मंडल में प्रस्तुत होगा और वर्ष भर की आई पर सदन में चर्चा होगी सत्र प्रारंब होने से पहरे दल्य नेताओं से संबंदित बैठक और उससे पूर्व एडवाईजरी कमीटी की बैठक संपन कर जो कारिये योजनाई तै हुई है उसके अनुसार सरकार ने अपनी पूरी तयारी की है का एक बहुत महत्तुकूर दस्तावेज होता है और किसी भी सत्र के वर्ष के सुभारंब का पहला जो विजनेस होता है वह विधान मंडल में मानने राज्यपाल के इवाशन से ही सुरू होता है बजट सत्र है तो वर्ष दोहजार चौबीस पच्चिस का बजट भी इस दोरान उत्तरप्रदेश विधान मंडल में प्रस्तुत होगा और वर्ष भर के आई बे को लेकर के सदन में चर्चा होगी सत्र प्रारंब होने के पहले दल्य नेताओं से समंधित बैठक और उससे पोर्व बिजनेस एडवाईजरी कमिटी की बैठक भी संपन होकर के जो कारियोजनाय तैव हुई है उसके उनसार सरकार ने अपनी पुरी तैयारी भी की है उत्तर प्रदेश बिधान मंडल 25 करोड जनता जनारदन की आसा आकांसाओं और अपिक्साओं का एक केंद्र है जनता से जुड़ीवे हर दुसुक दुख से जुड़ीवी घटनाओं को उल्लास और विलास विसाथ से जुड़ीवी घटनाओं का एस साकसी है मुझे प्रसंता है कि उत्तर प्रदेश बिधान मंडल पिछले 5-6 वरसों के अंदर लोक्तंत्र के एक महत्वपून स्थंब के रूप में अपनी सकारात्मक चर्चा के लिए जाना जा रहा है सकारात्मक मुद्दों पर विकास से जुड़ेवे मुद्दों पर हर मानने सदस्य अपनी बात को सदन में रखने के लिए उत्सुक दिखाई देता है और मैं इस उसर पर अपने विपक्सी मित्रों से भी इस बारे में अपील करूँगा कि जो मानने सदस्यों की भावनाएं हैं उसे दल्ली सीमाओं से अलग हट करके प्रदेश के विकास के लिए विधान सवहा या विधान परिस्द को हमने हमें एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र बनाने की आऊ सकता है और उस दिश से यह सत्र हमारे ले बहुत महत्वपूर्ण सत्र होगा राजिपाल जी के विवासन पर चर्चा होगी उसका जवाब भी सरकार की तरब से जाएगा बजट पर चर्चा होगी मानने सदस्यों को अपनी राय इन दोनों महत्वपूर्ण मुत्तों पर और अंदा पर देश में दुनिया में उस सकारात्मक माहूल का लाब यरोधी दल भी लेकर के एक सकारात्मक चर्चा का केंद्र विधान मंडल को बनाने में अपना योगदान देंगे हमने कल भी दल्ये नेताओं की बैठक में बहुत स्पास्टूप से कहा है कि सरकार हर विधान मंडल की कारवाई का हिस्सा बनने वाले हर मुद्दे पर चर्चा के लिए भी तयार है और उसका तथ्यपरक और सही जानकारी होगी उसको सदन के समक्स रखने और मानने सदस्यों को उगत कराने के लिए पूरी तरह तयार है मैं एक बार फिर से उत्तरप्रदेश विधान मंदल की वर्स तौजार चौबीस के सत्रप सुभारंब के उसर पर सभी मानने सदस्यों को इर्दै से स्वागत करता हूँ उन्हें उत्तरप्रदेश विधान मंदल की कारवाई को सुचारू और नियम संगत तरीके से आगे बढ के लिए उन सब का आउवान करता हूं लोकतंत्र के उन मुल्यों और आदर्सों के इंडूप सत्र की कारवाई को प्रभावी टंग से आगे बढ़ाने में उनके सकारत्मक योगदान की भी अपिक्सा रखता हूं और उत्तरप्रदेश ने आधनिया प्रदान मंत्री जी के म मार्ग दरसन में 22 जनवरी 2024 को अयोत्या में प्रभु स्री रामलला के 500 वर्सों के उपरांद एक लंबे अंत्राल के उपरांद भब्य प्रतिष्टा समारों के सकुसल संपन्न होने और प्रतिजिन लाखों की संख्या में सरदालों जनों का अयोत्या धाम में आगमन और उन आप सभी का भी हर्दय से अववादन करता हूं धन्यबाद जय हिन